हेलो दोस्तों दोस्तों स्वागत है आपका आज के इस वीडियो में। और आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि SI यानी कि sub - inspector कैसे बनते हैं। दोस्तों जैसे कि आप सभी को पता होगा कि यूपीएसआई की वैकेंसी निकाल दी गई है। ऐसे में आप में से बहुत सारे लोग होंगे जो इसकी वैकेंसी के लिए अप्लाई करना चाहते होंगे। दोस्तों आपकी जानकारी के लिए बता देना चाहते हैं कि जो वैकेंसी है वो आप अप्लाई कर सकते हैं सात जनवरी दो हज़ार चौबीस से। अगर आप चाहें तो इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं अगर आप यूपी से हैं। दोस्तों आपकी जानकारी के लिए बता देना चाहते हैं कि SI यानी कि sub - inspector की जो पोस्ट होती है उसके लिए जो क्वालिफिकेशंस वगैरह होती है, जो selection process वगैरह होता है, सारी चीज़ें सेम होती हैं। तो आप किसी भी स्टेट से हैं और अगर आप जानना चाहते हैं कि SI कैसे बनते हैं तो वीडियो को अंत तक जरूर देखिए। आइए आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वैकेंसी से लेके सारी चीज़ें आपको बताते हैं कि SI आप कैसे बन सकते हैं। सबसे पहले आपको वैकेंसी के बारे में थोड़ा सा बता देते हैं। दोस्तों इंपॉर्टेंट डेट इसमें यह है कि आप इसको सात तारीख से अप्लाई कर सकते हैं, यानी कि सात जनवरी दो हज़ार चौबीस से अप्लाई होने स्टार्ट हो जाएगी और लास्ट डेट इसका है अट्ठाईस तारीख तक। अट्ठाईस तारीख से पहले ही आप इस एग्ज़ाम के लिए फिल कर ले। कितना इसमें चार्जेस देना पड़ेगा तो चार सौ रुपये हर कैंडिडेट के लिए, यानी आप चाहे जनरल हो, बीसी हो, एससी एससी कैंडिडेट हो, कोई भी कैंडिडेट हो, इसमें चार सौ रुपये आपको देना पड़ेगा अगर आप इस एग्जाम के लिए अप्लाई करेंगे। अब बात करते हैं एज लिमिट इसमें क्या दी गई है और क्वालिफिकेशंस आपके पास क्या होनी चाहिए। दोस्तों इसमें क्वालिफिकेशंस में बात की गई है दो तरीके से। सबसे पहला है कि आपके बैचलर डिग्री आपके पास होनी चाहिए, जिसमें B A, B S C, B com, B tech, B S C, M B B S, कोई भी कोर्स अगर आपने जो बैचलर लेवल के कोर्सेस होते हैं अगर उसे कर लिया है तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। साथ ही साथ अगर बात करते हैं आपकी एज लिमिट की, तो आपकी जो उम्र निर्धारित की गई है इसमें इक्कीस से अट्ठाईस वर्ष के बीच में होनी चाहिए। और जो आपकी ओबीसी वाले कैंडिडेट रहते हैं, एस सी कैंडिडेट वाले रहते हैं, उनके लिए उम्र में कुछ छूट भी यहाँ पे दी जाती है। साथ ही साथ कंप्यूटर का आपके पास अच्छा नॉलेज होना चाहिए और आपकी हिंदी जो टाइपिंग होनी चाहिए वो पच्चीस वर्ड पर मिनट होनी चाहिए, या फिर इंग्लिश अगर टाइपिंग आप करते हैं तो कम से कम तीस वर्ड पर मिनट आपको टाइपिंग भी यहाँ पे होनी चाहिए। इसमें स्टेनोग्राफर की भी पोस्ट दी गई है, तो उसके लिए आपकी जो वर्ड हिंदी में आपकी होनी चाहिए वो अस्सी वर्ड पर मिनट होनी चाहिए। तो कंप्यूटर का भी नॉलेज होना चाहिए, क्योंकि इसमें SI की भी वैकेंसी निकाली गई है, जिसमें स्टेनोग्राफर SI के लिए भी है, कांस्टेबल के लिए, क्लर्क के लिए भी है, एएसआई के लिए, तो उस पोस्ट के लिए भी इसमें पोस्टर दी गई है। टोटल नंबर ऑफ पोस्टर्स की बात करते हैं तो नौ सौ इक्कीस पोस्टर्स इसमें दी गई है। आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट है इसमें सबसे ज़रूरी है कि जो पोस्टर्स दी गई है उसमें से पोस्टर्स प्राप्त करने के लिए आपके पास फिजिकल रिक्वायरमेंट क्या मांगी जाती है। दोस्तों फिजिकल में बात करते हैं तो फिजिकल में आता है सबसे पहले आपके हाइट आती है। हाइट की अगर हम बात करते हैं तो आपकी जो ओबीसी और जनरल और एससी कैंडिडेट के लिए एक तिरसठ सेंटीमीटर आपकी हाइट होनी चाहिए और एसटी कैंडिडेट रहते हैं तो लगभग एक सौ छप्पन सेंटीमीटर आपकी हाइट होनी चाहिए। चेस्ट की बात करते हैं तो लगभग सतहत्तर से बयासी सेंटीमीटर होनी चाहिए जनरल, ओबीसी और एससी के लिए। एसटी रहते हैं तो पचहत्तर से अस्सी सेंटीमीटर आपकी यहाँ पे मांगी जाती है। इसके साथ साथ बात करते हैं फीमेल के लिए, तो फीमेल के लिए यहाँ पे बात करते हैं तो डेढ़ सौ मीटर डेढ़ सौ सेंटीमीटर आपकी हाइट होनी चाहिए।
जनरल ओबीसी और एससी के लिए फीमेल अगर आप एस टी रहते हैं फीमेल तो 145 सेंटीमीटर आपकी हाइट यहाँ पे मांगी जाती है। रनिंग वगैरह भी इसमें कराई जाती है, इस बार कराई जा रही है या फिर नहीं इसके बारे में अभी पूरे डिटेल्स में नहीं दिया गया है। रनिंग अगर आपकी कराई भी जाएगी तो रनिंग इसमें मैक्सिमम आपका रहता है 4.8 किलोमीटर रनिंग करने के लिए लगभग आपको 25 मिनट का समय दिया जाता है। अगर आप महिला कैंडिडेट रहती हैं तो लगभग आपको लगभग 1600 मीटर रनिंग करनी होती है, जिसके लिए लगभग आठ मिनट का यहाँ पे आपको समय दिया जाता है। तो ये कुछ समय आपका निर्धारित होता है रनिंग करने के लिए। अब आपको बताते हैं फिजिकल रिक्वायरमेंट तो हो गया, अब selection process इसका क्या होता है। selection process में बात करते हैं तो इसकी वैकेंसी जैसे कि आप सभी को पता है कि आ चुकी है। इसके लिए सबसे पहले आपको अप्लाई करना होगा। अप्लाई करने के बाद इसमें रिटन एग्जाम आपको देना होगा। रिटन एग्जाम को क्लियर करने के बाद आपको देना होगा फिजिकल टेस्ट। फिजिकल टेस्ट में बात करते हैं तो आपकी रनिंग कराई जाएगी। रनिंग के साथ साथ आपको इसमें हाइट चेक की जाएगी और सारी चीज़ें। अगर रनिंग कराई जाएगी तो अगर इसमें पूरी डिटेल्स में दिया नहीं हुआ है कि रनिंग कराई जाएगी कि नहीं। इसके बाद वहाँ पे हाइट चेक किया जाएगा, आपका चेस्ट मेजर किया जाएगा और जो भी फिजिकल में कराया जाता है वो सारी चीज़ें आपको की जाएगी। देन आपका होगा मेडिकल। मेडिकल में आपकी आँखें, कान, ब्लड ग्रुप सारी चीज़ें ऐसे ऐसे चेक किया जाएगा कि कोई आपको फिजिकली प्रॉब्लम तो नहीं है। देन आपके मेडिकल के बाद डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन वगैरह होता है। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के बाद आपकी मेरिट लिस्ट बनती है और मेरिट लिस्ट के हिसाब से जो आपके मार्क्स आए रहते हैं उसके अकॉर्डिंग आपको यूपीएसआई या फिर एएसआई की पोस्ट आपको मिल जाती है। अब बात करते हैं जो सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट है कि यूपीएसआई का सिलेबस क्या होता है, ये ज़रूर पता होना चाहिए अगर आप किसी भी एग्जाम को क्लियर करना चाहते हैं। बात करते हैं इसमें रिटन एग्जाम का जो आपका सिलेबस होगा, इसमें एक पेपर आपको देना होगा। बात करते हैं इस पेपर में क्या क्या क्वेश्चन आएगा, तो जनरल हिंदी और कंप्यूटर नॉलेज से कम से कम पचास क्वेश्चन रहने वाले हैं, जैसे हंड्रेड मार्क निर्धारित होगा। दूसरा सब्जेक्ट होगा जनरल नॉलेज और करंट अफेयर से पचास क्वेश्चन रहेंगे, हंड्रेड मार्क। इसके बाद numerical and mental aptitude test पचास question, hundred mark. Mental aptitude test, intelligence quantity test, reasoning से पचास क्वेश्चन, यानी कि इससे भी हंड्रेड मार्क यहाँ पे निर्धारित होगा। टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन की बात करते हैं तो 200 मार्क यहाँ पे निर्धारित है, जिसके लिए 400 मार्क यहाँ पे पूरा रहता है। अब बात करते हैं इस पेपर को हल करने के लिए टाइमिंग क्या दी गई है, तो टाइमिंग जो है वो है आपकी लगभग ढाई घंटे का समय दिया गया है। इसमें कोई भी नेगेटिव मार्किंग नहीं दी गई है, तो इसमें ये ऑफिशियली आपको दिया गया है। इसके बारे में आप समझ सकते हैं कि इसमें कोई भी आपको नेगेटिव मार्किंग नहीं की जाएगी। आप आसानी से कोई भी जो भी आपको जितना भी आता है, नहीं भी आता है तो आपको क्वेश्चन को लगा के आना है। अब आपको बात करते हैं कि तैयारी कैसे करें, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, बहुत सारे लोग जानना चाहते हैं। दोस्तों अगर आप यूपीएसआई की तैयारी करना चाहते हैं या फिर किसी भी स्टेट में आप रहते हैं, एमपीएसआई या फिर आप किसी भी स्टेट की जो एसआई की वैकेंसी आती है उसकी तैयारी करना चाहते हैं, तो सबसे पहले आपको ध्यान में रखना होता है इसका सिलेबस, जो अभी हमने आपको रिसेंट में बताया। सिलेबस अगर आप अच्छे से पढ़ लेते हैं, सारी चीज़ें अच्छे से समझ लेते हैं कि कहाँ कहाँ से क्वेश्चन आना है, कौन सी बुक्स हमें लेनी है, कौन से सिलेबस को हमें कवर करना है, कहाँ से ज़्यादा क्वेश्चन आते हैं, कौन से टॉपिक को हमें ज़रूर पढ़ना चाहिए, ये सारी चीज़ें कब आपको पता होगी, जब आपके सिलेबस आपको पूरी तरह से क्लियर होगा। तो सिलेबस को सबसे पहले अच्छे से पढ़ लें, exam पैटर्न वगैरह इसका सब से समझ लें। सेकंड आता है प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर, अगर आपके पास है या फिर इंटरनेट पे आपको मिल भी जाता है, आज के समय में सारी चीज़ें बहुत आसानी से आपको मिल जाती है। तो सर जैसे ही आप गूगल पे सर्च करेंगे प्रीवियस ईयर के या फिर यूट्यूब पे आप देख सकते हैं। इसके बाद उस पेपर को सॉल्व करना है, दो तीन ईयर्स के आप देख सकते हैं उठा के क्वेश्चन पेपर की किस प्रकार से क्वेश्चन वगैरह आता है, इससे आपको समझने में थोड़ी आसानी हो जाती है। और एग्ज़ाम को जब आप समझ जाते हो कि कहाँ से क्वेश्चन क्या क्या आने वाला है तो आप आसानी से क्लियर कर सकते हैं। ये रहा दूसरा पॉइंट। तीसरा आता है टाइम मैनेजमेंट का। कौन से सब्जेक्ट आपका वीक है, कौन से सब्जेक्ट की आपने पढ़ाई करी है, कौन से सब्जेक्ट आपका बहुत ज़्यादा वीक है, कौन सा स्ट्रॉन्ग है, किसको कितना समय देना है, ये सारी चीज़ आपको तब पता चलेगी जब आपका टाइम मैनेजमेंट आपके बारे में आपको पता होना चाहिए। कहाँ पर आपको ज़्यादा समय देना है, कौन से सब्जेक्ट पर कितना टाइम देना है, कितना समय आपको फ़ोन का यूज़ करना है, कितना टाइम आपको बुक से पढ़ना है, ये सारी टाइम मैनेजमेंट से आप सीख सकते हैं। तीसरा चौथा बात करते हैं, अगर आप किसी एग्ज़ाम को प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आता है आपका मॉक टेस्ट। मॉक टेस्ट आपको तब देना है जब आपकी पूरी तरह से आपको श्योर हो जाए कि हमने अब पूरी तैयारी कर ली है, अब हम मॉक टेस्ट देने के लिए तैयार हैं। जैसे कि आपका एग्ज़ाम नज़दीक आ गया है, दस दिन पंद्रह दिन बचा हुआ है, तो इसके बाद मॉक टेस्ट देना स्टार्ट कर दीजिए। दिन में कम से कम दो या तीन, कम से कम आप दो से तीन मॉक टेस्ट आप आसानी से, आपको आप गूगल पे चले जाइए, आसानी से वहाँ पे सर्च करेंगे यूपीएसआई मॉक टेस्ट या फिर किसी भी स्टेट के आप एसआई के बारे में मॉक टेस्ट देना चाहते हैं तो उसके बाद फ्री में भी आपको बहुत सारे आपको मिल जाएंगे मॉक टेस्ट। मॉक टेस्ट देने से आपको पता चलता है कि आपकी तैयारी वगैरह कैसी है। ये चार चीज़ें अगर आप ध्यान पे रखती हैं तो किसी भी एग्जाम को आप आसानी से क्लियर कर लेते हैं। पहला आता है सिलेबस के बारे में। सिलेबस के साथ साथ आपको टाइम मैनेजमेंट के बारे में अच्छी नॉलेज होनी चाहिए। इसके साथ साथ मॉक टेस्ट दीजिए, प्रीवियस ईयर पेपर को आप सॉल्व करते हैं। ये चार चीज़ें अगर आप अच्छे से फॉलो करते हैं तो किसी भी एग्जाम को आसानी से आप क्लियर कर सकते हैं। अब बात करते हैं कि अगर आप यूपी एसआई के एग्जाम को क्लियर कर लेते हैं तो सैलरी वगैरह क्या मिलती है, ये भी आप जानना चाहते होंगे। तो सैलरी आपको बता देते हैं कि अगर आप एक एसआई की पोस्ट प्राप्त करते हैं तो लगभग चौंतीस हज़ार आठ सौ रुपये आपकी मंथली सैलरी, बेसिक सैलरी की बात कर रहे हैं, लेके एक लाख बारह हज़ार चार सौ रुपये तक यहाँ पे आपकी सैलरी जाती है, हायर सैलरी, ये बेसिक सैलरी है। इसके अलावा भत्ते वगैरह को ऐड करते हैं तो लगभग आपकी सैलरी पैंतालीस से पचास हज़ार के बीच में स्टार्टिंग सैलरी होती है। और जैसे आपका एक्सपीरियंस बढ़ता रहता है, आपका प्रमोशन भी होता है, प्रमोशन के साथ साथ सैलरी भी आपकी जैसे जैसे आप काम करते चले जाते हैं एसआई के पोस्ट भी, आपकी सैलरी भी यहाँ पे बढ़ती रहती है। आई होप आप समझ गए होंगे कि यूपीएसआई कैसे बनती है, एसआई के लिए क्या क्या क्वालिफिकेशन चाहिए, exam पैटर्न क्या होता है, selection process, क्वालिफिकेशंस, यहाँ तक की तैयारी कैसे करते हैं, सारी जानकारी आपको इस वीडियो में दे दी है। और ऐसे ही जानकारी के लिए चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर ले। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।